हेलो एवरीवन, आप सभी तैयार हो जाइए यूपी पीसीएस और उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित किसी भी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की एक बेहतरीन यहाँ पर तैयारी के लिए, क्योंकि मैं यहाँ पर आप सभी के लिए शुरू करने जा रहा हूँ वीकली Current Affairs. और इस वीकली Current Affairs के अंतर्गत यूपी स्पेशल को लेकर हम एक स्टेट स्पेसिफिक Current Affairs की सीरीज यहाँ पे प्रारंभ कर रहे हैं जो वीकली आपको प्रोवाइड होगी। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि आपको यूपी पीसीएस का एग्जाम हो, आरओ का एग्जाम हो या फिर यूपी ट्रिपल एस सी जैसे अदर कोई भी एग्जाम है, यहाँ पर काफी सारे क्वेश्चन आपको इन इस टॉपिक से रिलेटेड आते हैं। लेकिन समझना यह भी है कि यूपी पीसीएस का एग्जाम हो या आपको उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित एग्जाम हो, यहाँ पे Current Affairs के पूछने का तरीका अलग है। यहाँ बहुत ज्यादा डिटेल या आपको डीप क्वेश्चंस के बजाय static based question, one liner question आपसे ज्यादा पूछते हैं बजाय एमसीक्यू क्वेश्चन के। इस चीज को ध्यान में रखकर Azad UPPSC Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे हम यहाँ पर वीकली Current Affairs सीरीज को प्रारंभ कर रहे हैं, जहाँ मंथली वाइज हर मंथ के यहाँ पर हम हर एक वीक को लेकर, अ, Current Affairs की सीरीज को प्रारंभ करेंगे। इसके अंतर्गत यहाँ पर देखा जाए तो हम मई महीने से, मई 2022 से ये सीरीज आपको स्टार्ट की जा रही है। इसमें पहला वीडियो आपको उत्तर प्रदेश समसामयिकी का मिल चुका है, वो ऑलरेडी यूट्यूब पे आपको अपलोड है, वो आप उसे देख सकते हैं। इसके साथ साथ हम टोटल 5 चीजें लेकर डिस्कस करेंगे। इसमें उत्तर प्रदेश की समसामयिकी के साथ साथ पर्यावरण पारिस्थितिकी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, इंडियन पॉलिटी और इंडियन इकोनॉमी, ये 5 वीडियो आपको हर एक वीक यहाँ पर मिलेंगी, जिसमें हम मई महीने से इसे स्टार्ट करेंगे और इसे आगे कंटिन्यू करेंगे। इन वीडियो सीरीज को देखने के साथ साथ आपकी Current Affairs की तैयारी भी अच्छी हो रही होती जाएगी। एग्जाम विशेष को लेकर पर्टिकुलर टॉपिक विशेष जो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं करंट के, उनको भी हम यहाँ पर कवर करते रहेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे वीक में 5 वीडियो आपको मिलेंगी, 5 अलग-अलग टॉपिक की, और वीकली यहाँ पर ये टॉपिक आपको यूपी पीसीएस के एग्जाम और उत्तर प्रदेश राज्य विशेष की सभी परीक्षाओं को कवर करने के लिए प्रारंभ किया जा रहा है। तो ये पाँचों वीडियो आप रेगुलर रूप से जरूर फॉलो कीजिए, और ये आपको न सिर्फ यहाँ पे पीटी के लिए बल्कि साथ-साथ ये वीडियो जो होंगी आपको मेंस के लिए भी यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो सीरीज को यहाँ पे रेगुलर रूप से, कंटिन्यू रूप से आपको सभी को यहाँ पर देखना है। इस वीडियो सीरीज के माध्यम से हम यहाँ पर अलग-अलग टॉपिक को कवर अप करेंगे। आप सभी यहाँ पर इसे कैसे लगा इसे जरूर यहाँ पर देखने के बाद कमेंट जरूर बताइएगा, और बाकी हम इन फ्यूचरिस्टिक दृष्टिकोण से इसको और भी बेहतर बनाते रहेंगे। लेकिन फिलहाल इस सीरीज को हम अगले यहाँ पर पीटी और पीटी के बाद इसे mains, mains PT, PT mains के तहत यहाँ पर हम इसे, अ, कंटिन्यू करेंगे अगले यहाँ पर आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। तो आपको बस और कुछ नहीं, बस इस चैनल को रेगुलर रूप से, आ, फॉलोअप करना है, सब्सक्राइब जरूर करके रखिए और वीडियो को यहाँ पर बेल आइकॉन जरूर दबाएँ ताकि यहाँ पे वीडियो आपको तुरंत यहाँ पर मिल सके नोटिफिकेशन। देखना जरूर है रेगुलर बेसिस पे, आपको वीडियो बहुत छोटे होंगे, यहाँ पे 30 मिनट से ज़्यादा कोई वीडियो नहीं होगा, और यहाँ पर आपको सारी यहाँ पर वीकली Current Affairs आपको, आ, उत्तर प्रदेश से संबंधित सभी प्रकार के एग्जाम के लिए यहाँ पर तैयार मिलेंगी।
आज का हमारा यहाँ विषय पर्यावरण पारिस्थितिकी है, तो चलिए देखते हैं आज के इस विषय में यहाँ पे पर्यावरण पारिस्थितिकी में क्या-क्या विशेष है। सबसे पहले देखिए आज का हमारा टॉपिक है विश्व भर में 48% पक्षी प्रजातियों की संख्या में कमी को लेकर यह डेटा यहाँ पर आपके समक्ष है। देखिए यहाँ पे वर्ल्ड लाइफ इंटरनेशनल के वार्षिक अपडेट, ठीक है, यहाँ पे देखिए the the state of the birds जारी यहाँ पर जारी किया गया है, ठीक है। इस रिपोर्ट को जारी किसने किया है, तो यहाँ पर देखिए बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा इसे जारी किया गया है और इसमें बताया गया है कि इसकी मौजूदा दस हजार नौ सौ चौरानवे यहाँ पे पक्षी प्रजातियों की लगभग कह सकते हैं कि आधी जो प्रजातियां हैं, ठीक है, कितनी लगभग यहाँ पे आधी जो प्रजातियां हैं वो उनके समक्ष एक विलोपन का खतरा उत्पन्न हुआ है। और ये अपने आप में एक बड़ी समस्या है क्योंकि जिस तरीके से हम ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट से जूझ रहे हैं उसके कारण ये आपको डेटा अपने आप में देखा जाए तो 50% प्रजातियां एक बहुत बड़ी यहाँ पर डेटा की बात की जा रही है। क्या है इसके बारे में थोड़ा सा और समझते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो बर्ड लाइफ इंटरनेशनल है, कैसी संस्था है, गैर लाभकारी यहाँ पे वैश्विक संरक्षण समूह है या पक्षियों के आधिकारिक यहाँ पे लाल सूची जारी करने वाला एक संगठन भी है, ठीक है, कि रेड लिस्ट जो आपकी पक्षियों से रिलेटेड विशेष रूप से जारी की जाती है वो इस संस्था के द्वारा जारी की जाती है। भारत में देखें तो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी जो है मुंबई, वो आपकी बर्ड लाइफ इंटरनेशनल का साझेदार है, तो इसको भी यहाँ पर आपको फैक्ट को जरूर यहाँ पे ध्यान रखना है। इसके अलावा देखा जाए तो रिपोर्ट में जो प्रमुख यहाँ पे निष्कर्ष या मुख्य निष्कर्ष जो यहाँ पे जारी किए गए हैं वो क्या-क्या है वो भी एक बार इसे देख लीजिए। देखिए यहाँ पे मैलेया मैक्रोसेफलान मैलियो और वियतनामी क्रेस्टेड एगर्सस रिनार्डिया, ठीक है, ओसेलेटा को क्रिटिकली एंडेंजर्ड पक्षी यहाँ पे घोषित किया गया है। साथ ही विश्व की संकटग्रस्त पक्षी प्रजातियों की सर्वाधिक संख्या को प्रभावित करने वाले जो खतरे हैं उनको भी यहाँ पे देखिए अवरोही क्रम में लिखा हुआ है, जिसमें देखा जाए तो आपको कृषि है, ठीक है, वनों की कटाई है, शिकार आदि और जाल आदि में फंसना है, हमलावर विदेशी प्रजातियां हैं और इनके वाणिज्यिक विकास इत्यादि की आप इसमें बात को देख सकते हैं, ठीक है। इसमें वाणिज्यिक और देखा जाए तो आवासीय आपकी विकास है, आग लगने की घटनाएं और आग को बुझाने की कार्रवाइयां इत्यादि को इसमें यहाँ पे सम्मिलित बताया गया है। उष्णकटिबंधीय वनों की अगर देखा जाए यहाँ पे जो डेटा आपको प्रोवाइड कराया गया है उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों को लेकर समशीतोष्ण अक्षांशों की स्थितियों को भी यहाँ पर पक्षियों की इन क्षेत्रों में उपस्थिति कैसी है और उनके बारे में थोड़ा सा डेटा इसमें दिया गया है। जैसे कहा गया कि उष्णकटिबंधीय वनों के अलावा प्राकृतिक घास के मैदान हैं पर पर खतरा उत्तरी अमेरिका, यूरोप और भारत के लिए विशेष रूप से आपसे चिंताजनक है। यहाँ पे जो घास के मैदान है, प्राकृतिक घास के मैदान है, जो पक्षियों के लिए एक बेहतर स्थिति होती है, वासस्थान होते हैं, वहां पर सबसे ज्यादा खतरा इन प्राकृतिक घास स्थानों को है और उष्णकटिबंधीय वनों के अलावा। दूसरी चीज यहाँ पे यह भी बताया गया कि समशीतोष्ण अक्षांशों की तुलना में उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में अधिक संकटापन्न पक्षी प्रजातियां, जो कि 86.4% अर्थात कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो आपकी पक्षी प्रजातियां हैं वो संकटापन्न श्रेणी में आती हैं, जिसमें से 86.4%, कितनी 86.4% जो पक्षियों की श्रेणी आती है वो आपको संकटापन्न प्रजातियों के अंतर्गत आती है।
पक्षियों के महत्व की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए पारिस्थितिकी तंत्र के लिए आपको पता है हर एक जीव एक दूसरे के साथ जुड़ा होता है, खाद्य जाल और खाद्य श्रृंखला का एक हिस्सा होता है। और यदि यहाँ पर किसी भी जीव की यहाँ पर विलुप्ति होती है तो उससे जो उस खतरा होता है पारिस्थितिकी संतुलन के समक्ष एक बहुत बड़ा यहाँ पे खतरा उत्पन्न हो सकता है। अब इसी में अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो पक्षी होते हैं वो परागकर्ता, बीजों के फैलाना, पारिस्थितिकी तंत्र में एक इंजीनियर की भूमिका निभाना, मृत जानवरों में शवों को निपटाना, शिकारियों के रूप में भूमिका, कई अलग-अलग प्रकार की भूमिकाओं में आपको पक्षियों को देखा जा सकता है। साथ ही पक्षी अन्य जानवरों की संख्या को बढ़ाने में सहायता करते हैं और कीट नियंत्रण के माध्यम से संधारणीय कृषि जैसे प्रयासों को आ, कह सकते हैं प्रयासों में भी ये सहयोग करते हुए आपको देखे जा सकते हैं। तो पक्षियों की अपनी विशेषता है और पारिस्थितिकी तंत्र में इनका एक अपना महत्व है और इस महत्व के कारण ही यहाँ पर अगर देखा जाए तो अगर इनकी विलुप्ति होती है तो पारिस्थितिकी संतुलन जो है वो यहाँ पर बिगड़ता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा इस रिसर्च, रिसर्च में भारत से संबंधित कुछ और भी डेटा यहाँ पे देखे बताए गए हैं, उनको भी हम चलिए एक बार देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे कहा गया कि भारत के लिए जो निष्कर्ष है कि पक्षियों की विविधता में कमी भारत के लिए सबसे बड़ी चिंता का विषय है। जो विविधता है पक्षियों की उसमें कमी आई है। और डेटा अगर देखें तो वर्तमान वार्षिक प्रवृत्ति पिछले पांच वर्षों के लिए जो उपलब्ध है इसमें 146 पक्षी प्रजातियों के जुड़े यहाँ पे अनुमान प्रदर्शित किए गए हैं। साथ ही यहाँ पर देखा जाए तो करीब यहाँ पे 80% प्रजातियों की संख्या कमी हो रही है तथा 50% प्रजातियों में बड़े पैमाने पर आपको गिरावट यहाँ पर देखनी गई है। तो 50% में ज़्यादा यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है और 30% यहाँ पे कम आ, कह सकते हैं कमी देखने को मिली है। लेकिन ओवरऑल प्रोस्पेक्टिव से देखें तो टोटल 80% यहाँ पे जो पक्षी प्रजातियों की संख्या उसमें कमी आई है, किसी में ज़्यादा आई है किसी में कम आई है, लेकिन आई ज़रूर है। इसके अलावा देखा जाए तो 6% यहाँ पे जो आबादी है वो स्थिर है, 14% की यहाँ पर अगर देखा जाए कि संख्या जो है वो बढ़ रही है। तो टोटल 100% में से सिर्फ 6% आबादी है वो स्थित है और वृद्धि अगर देखें तो आपको सिर्फ 14% पक्षी प्रजातियों की संख्या में वृद्धि यहाँ पर देखी गई। तो ये आपको ध्यान रखना है। कई बार यहाँ पे अनुमान लगाकर यहाँ पूछे जा सकते हैं कि इस रिपोर्ट में यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, तो यहाँ पे 50%, 30%, 6%, 40% के यहाँ पे चार मानक बनाए जा सकते हैं, ऑप्शन क्रिएट किए जा सकते हैं, इनको यहाँ पे ध्यान रखना है। इसके अलावा एशिया में देखें तो हाल ही में किसी पक्षी प्रजातियों के विलुप्त की पुष्टि अभी नहीं हुई है। कई संकटम प्रजातियों को हाल के वर्षों में नहीं देखा गया है। उदाहरण के तौर पे गंभीर रूप से संकटग्रस्त जेर्डीन कोर्सर जो भारत की पूर्वी घाट के स्थानिक प्रजाति है, को वर्ष 2000 के बाद से नहीं यहाँ पर देखा गया है। तो फिलहाल अगर यहाँ पर स्थिति किसी भी प्रजाति के विलुप्त होने को यहाँ पर इस रिपोर्ट में घोषित नहीं किया गया है, लेकिन हाँ ये भी डेटा जरूर बताया जा रहा है कि कुछ प्रजातियां हैं जो काफी समय से देखी नहीं गई। अब संकटापन्न जो प्रजातियां हैं उनमें देखिए कुछ के नाम यहाँ पर दिए गए हैं, आइए देखते हैं कौन-कौन से हैं। देखिए संकटापन्न प्रजातियों में आपके हैं हिमालयन बटेर, great Indian bustard, Bengal florican, sociable lapwing, Jerdon courser, सफेद पेट वाला बगुला, लाल सिल वाला गिद्ध, सफेद पुद्दे वाला गिद्ध, भारतीय गिद्ध, पतली चोंच वाला गिद्ध, बुगुन लियोसिचला गिद्ध और येलो ब्रेस्टेड बेटिंग।
ये सारी जो हैं वो संकटापन्न प्रजातियां हैं और एग्जाम में कई बार यहाँ पे संकटापन्न प्रजातियों को लेकर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको यहाँ पे ध्यान रखना है। भारत के लिए जो निष्कर्ष में दिया गया है कि भारतीय रिपोर्ट में पाया गया है कि स्थानिक प्रजातियों वनों की घास भूमि जो पक्षियों की प्रजातियों की सर्वाधिक यहाँ पे संकटापन्न स्थिति है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आर्द्र भूमि 57%, विशिष्ट वन क्षेत्र 59% वन क्षेत्र विशिष्ट आपको 62% यहाँ पर दिखाया गया है कि जो लगातार आपको डेटा में जो कमी है या कह सकते हैं उनकी पर्टिकुलर क्षेत्र में जो कमी आई है उसको यहाँ पर दिखाता है। इसके अलावा सामना किए जाने वाले खतरों के बारे में इसमें बताया गया कि अध्ययन रिपोर्ट में पूर्वोत्तर भारत सहित देश के अलग अलग हिस्सों में पक्षियों के शिकार और उन्हें जाल आदि में फंसाने की प्रवृत्ति चिंता का एक प्रकट यहाँ पे करती है। आ, साथ ही ये भी कहा गया है कि ऐसी प्रजातियां गंभीर रूप से संकटापन्न ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए बिजली के तार सर्वाधिक यहाँ पर खतरा उत्पन्न करते हैं। तो भारत में जो एक समस्या यहाँ पर देखी गई है कि बिजली के तार जो हैं पक्षियों की प्रजातियों की संख्या को सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको नुकसान पहुंचाते हैं या फिर उनके लिए खतरा यहाँ पर उत्पन्न करते हैं। तो ये तो हो गया विश्व भर में पक्षी प्रजातियों की संख्या को डेटा को लेकर। आइए यहाँ पर बात करते हैं अगले कुछ टॉपिक्स को। अगला यहाँ पे है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने मरुस्थलीकरण की रोकथाम पर सीओपी 15 सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधित्व मंडल का प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया है। तो क्या रहा है सीओपी 15 और इसके बारे में और इस मरुस्थलीकरण की रोकथाम के बारे में थोड़ा सा उसको यहाँ पे समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे कहा गया है कि संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय के पक्षकारों यानी कि सीओपी 15 का पंद्रहवां सत्र कोटे डी आइवर के आबिदजान में यहाँ पर शुरू हुआ है। ठीक है, कहाँ पे हुआ है? कोटे डी आइवर के आबिदजान में यहाँ पे शुरू हुआ है। सीओपी 15 की जो थीम रही है, थीम कई बार एग्जाम में आपसे पूछे जरूर जाते हैं, तो इनको यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। भूमि जीवन विरासत अभाव से समृद्धि की ओर, इंग्लिश में यहाँ पर है लैंड लाइफ लेगेसी फ्रॉम यहाँ पर सरकास्टिक टू प्रॉस्पेरिटी। अब देखा जाए तो इस थीम में सुनिश्चित करने की कार्यवाही को यहाँ पर पहचान करती है। भूमि जो कि इस ग्रह की जीवन रेखा है, वर्तमान और भावी पीढ़ियों को किस तरीके से लाभ प्रदान करती है उसके बारे में बताया गया है। सीओपी 15 में अगर हम देखें तो यूएनसीसीडी के एक सौ सत्तानवे पक्षकार सूखा, भूमि पुनर्सुधार और इससे संबंधित विषयों जैसे भूमि अधिकार, लैंगिक समानता, युवा सशक्तिकरण के मुद्दों को इसमें शामिल किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर सरकारों को, निजी क्षेत्र, सिविल सोसाइटी के नेतृत्वकर्ताओं को, दुनिया भर के अन्य प्रमुख हितधारकों के साथ यहाँ पर भविष्य में भूमि प्रबंधन को, भूमि के सतत प्रबंधन की प्रगति को में तेजी लाने के विचारों को भी रखा गया है। देखा जाए, देखिए भूमि का बहुत तेजी से क्षरण हुआ है और इस भूमि का जो क्षरण हुआ है वो कई अलग-अलग प्रोस्पेक्टिव से हुआ है, लेकिन देखा यह गया है कि वैश्विक स्तर पे भूमि का बंजर होना और मरुस्थलीकरण का बढ़ना, ये आपको प्रवृत्ति बढ़ी है। और ऐसा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे विश्व के किसी एक पर्टिकुलर देश में हो रहा है, ये कई सारे देशों में और वैश्विक भूमि जो होती है वो मरुस्थलीकृत होती जा रही है या इनकी संख्या में प्रतिशत में यहाँ पे वृद्धि हुई है और भारत भी इससे अछूता नहीं रहा है। और इस समस्या का निदान, क्योंकि यहाँ पे देखिए जनसंख्या भी उतनी ही तेजी से बढ़ रही है और यदि आप इस जनसंख्या की आवश्यकताओं की पूर्ति करना चाहते हैं तो वहाँ पे भो-, भोजन के लिए, खाद्य पदार्थों के उत्पा-, के उत्पादन के लिए कृषि करना जरूरी है, कृषि भूमि होनी चाहिए, आवासीय व्यवस्था है और अन्य प्रकार की सुविधाएं भी वहाँ पर होनी चाहिए। तो इसलिए यहाँ पर मरुस्थलीकरण को रोकना अपने आप में एक बड़ा यहाँ पर आ, कह सकते हैं एक विषय है और इसी चीज़ को लेकर ये सम्मेलन लगातार आयोजित हुए हैं। अब इसमें देखिए तो वर्ष 2019 में भारत ने UNCCD के COP 14 के यहाँ पे मेजबानी की थी और COP 14 में सम्मेलन में भारत ने वर्ष 2030 तक करीब 26 मिलियन हेक्टेयर निम्नीकृत भूमि की पुनर्बहाली का यहाँ पे लक्ष्य निर्धारित किया। तो इसको यहाँ पे ध्यान रखना है। साथ ही जो थीम थी भूमि की पुनर्बहाली भविष्य की यहाँ पे सततता। बात कर लेते हैं इस अभिसमय की, जो संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय है, ये क्या है, किस चीज को लेकर गठित किया गया था, क्या-क्या इसके अंतर्गत टॉपिक्स आते हैं। तो देखिए वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इसे अपनाया गया था, ठीक है, कब, 1994 में। उद्देश्य क्या था इसका, हमारी भूमि की रक्षा, पुनर्सुधार, सुरक्षित, न्यायसंगत और अधिक सतत भविष्य यहाँ पे सुनिश्चित करना। दूसरा, मरुस्थलीकरण और सूखे के दुष्प्रभावों को दूर करने के लिए कानूनी रूप से यहाँ पे बाध्यकारी एक अंतर्राष्ट्रीय समझौते के रूप में इसे लागू करना, जिसे प्रत्येक देश के द्वारा यहाँ पे स्वीकार किया जाए। साथ ही शुष्क, अर्धशुष्क, शुष्क उपार्द्र भूमि क्षेत्रों को, जिसे, जिन्हें हम शुष्क भूमि के रूप में जानते हैं, की समस्याओं का समाधान करना है। और साथ ही साथ अगर देखें तो इसमें विश्व के कुछ सबसे नाजुक पारिस्थितिकी तंत्र और सुभेद जो लोग पाए जाते हैं वहां पर इसको लेकर उसको भी इसमें शामिल करते हुए उनके लिए यहाँ पर समस्याओं का समाधान भी करना है। इसका सचिवालय देखें तो आपका जर्मनी के बॉन में यहाँ पर आपको पड़ता है, ठीक है। सचिवालय कहाँ पड़ता है तो जर्मनी के बॉन में यहाँ पे पड़ता है। इसके अलावा भारत यूएनसीसीडी का एक हस्ताक्षरकर्ता देश है और पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत में सब समय के कार्यान्वयन का कैसा है, एक नोडल मंत्रालय के रूप में यहाँ पर आपको कार्य करता हुआ दिखाई देगा। यह मंत्रालय देश में सब समय के कार्यान्वयन की निगरानी भी यहाँ पर आपको करता है। तो हस्ताक्षर करता है, नोडल जो मंत्रालय है वो पर्यावरण, वन जलवायु मंत्रालय है और यहाँ पर ये कार्यान्वयन इसकी करता है यूएनसीसीडी की। तो ये तो हमारा आज का दूसरा टॉपिक हो गया, इस वीक की दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज हो गई।
ध्यान रखिएगा, मरुस्थलीकरण अपने आप में एक मेंस ओरिएंटेड क्वेश्चन के रूप में भी पूछा जा सकता है कि वैश्विक स्तर पर बढ़ते हुए मरुस्थलीकरण के क्या कारण हैं, इसको रोकने को लेकर क्या उपाय किए गए हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस तरीके के समझौते इत्यादि हैं। तो यहाँ पर आप इसे कोट आउट कर सकते हैं और इस तरह के सम्मेलन में लिए गए समझौतों पर आप नजर रखते हुए करंट की समसामयिक घटनाओं को इसमें जोड़ सकते हैं। चलिए अगला टॉपिक यहाँ पर देखते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के पैनल ने उच्च बाढ़ के स्तर के निर्माण की अनुमति यहाँ पर दी जानी चाहिए को लेकर यहाँ पर बात की है। तो क्या है राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन का प्राधिकरण के पैनल की बात और क्या-क्या यहाँ पर चीजें उन्होंने अनुमानित की हैं, क्या-क्या बताया है उसके बारे में चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे उन्होंने कहा है कि उत्तराखंड के तपोवन में, ठीक है, उत्तराखंड चमोली के तपोवन रैणी क्षेत्र में एक हिमनद के दरार के कारण धौली गंगा और अलकनंदा नदियों में भयंकर बाढ़ आई। ठीक है, किसमें? धौली गंगा और अलकनंदा में यहाँ पर भयंकर बाढ़ आई और इस घटना ने भारी नुकसान यहाँ पे पहुंचाया। इस त्रासदी के बाद राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण पैनल का गठन किया गया था और इस पैनल ने फाइनली यहाँ पर अपनी रिपोर्ट में कहा है कि हिमनदी बर्फ और चट्टान की वजह से मलबे के प्रभाव के व्यापक प्रभाव वाली यह भारत में पहली दर्ज, पहली तरीके की या पहली घटना यहाँ पर दर्ज की गई है। अर्थात कि कहा गया है कि इस रिपोर्ट में कि जो हिमनदीय बर्फ है और या फिर कह सकते हैं कि चट्टान इत्यादि की वजह से, उनके खिसकने की वजह से या उसमें दरार पड़ने की वजह से या उनके टूटने की वजह से इस तरीके की जो बाढ़ आपको धौली गंगा और अलकनंदा में जो नदियों में आपको भयंकर बाढ़ देखने को मिली, बताया गया इस रिपोर्ट में कि ये इस तरह की भारत में हुई पहली घटना है। और इस तरह से चट्टानों के गिरने, हिम नदी हिमस्खलन की घटनाएं आल्प्स, रूसी काकेशस, कनाडा और नेपाल में ऑलरेडी यहाँ पे घटित हो चुकी हैं। तो भारत में इस तरह की पहली घटना थी, लेकिन वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो अलग-अलग देश में अलग-अलग हिस्सों में यहाँ पर ये ऑलरेडी इस तरह घटनाएं हो चुकी हैं। लेकिन क्वेश्चन ये है कि इस तरह की घटना हुई क्यों और यहाँ पर इसे रोकने के क्या उपाय हैं। तो भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने को लेकर पैनल ने यहाँ पे कई सिफारिशें की हैं। देखा जाए तो ये पांच सिफारिशें आपको कौन-कौन सी हैं उनको ध्यान से देखते हैं। पहला कहा गया है कि भविष्य में लगभग रियल टाइम, रियल टाइम में ऐसी घटनाओं के दर्ज करने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन को उपग्रह समूहों की क्षमता को बढ़ाने की जरूरत है। अर्थात अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के माध्यम से, उपग्रहों के माध्यम से ऐसे क्षेत्रों में लगातार निगरानी की जानी चाहिए और उसमें होने वाली किसी भी प्रकार की घटना को रियल टाइम में वहां पर उसकी सूचना वहां पर मिले, इस बात को सुनिश्चित करने चाहिए। तो इसमें इसरो और उसके उपग्रह समूह को यहाँ पे और भी ज्यादा यहाँ पे क्षमता बढ़ाने की बात करते हैं, और भी ज्यादा उपग्रहों को लॉन्च करके ऐसे क्षेत्रों की निगरानी की बात यहाँ पर की गई है। दूसरा इसमें कहा गया कि हिमनदीय अध्ययन में दोहराव से बचने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर हिमनद अनुसंधान और प्रबंधन केंद्र यहाँ पर स्थापित किया जाना चाहिए, जो कि हिमनदीय स्तर पर अर्थात कि कह सकते हैं कि जो पर्वतीय क्षेत्रों में हिमनदी नदियां हैं, जैसे गंगा यमुना इत्यादि नदियां हैं, उन नदियों के बारे में लगातार आपको कार्य करना, निगरानी करना, जांच पड़ताल करना, शोध करना, डेटा का संग्रहण इत्यादि करना, ये सारा काम करने के लिए यहाँ पे हिमनद अनुसंधान अध्ययन और प्रबंधन केंद्र को यहाँ पे स्थापित किया जाना चाहिए। साथ ही साथ इसमें कहा गया कि उच्च बाढ़ स्तर के निकट धार्मिक स्थानों, भवनों, परियोजनाओं की यहाँ पे अनुमति दी जानी चाहिए जब तक कि विशेष अध्ययन के बाद इनकी मंजूरी नहीं दी जाती है। इसके साथ ही साथ पर्वतीय क्षेत्र विनियमन, भवन, उपनियमों आदि जैसी कानूनी रूपरेखाएं विकसित की जानी चाहिए कि पर्वतीय क्षेत्र में किस तरीके के भवनों को या अन्य तरीके के आवासीय संरचना है आपको विकसित करनी है, बनाने का क्या तरीका होगा, उसके लिए क्या रूल्स रेगुलेशन होने चाहिए, किस तरीके के कितना भारी या किस तरीके कितने फैलाव क्षेत्र में या क्या तकनीकी यहाँ पे अपनानी होगी, इन सारी चीज़ों की यहाँ पे रूपरेखा आपको बनाना है। इसके अलावा उत्तराखंड में हिमालयी क्षेत्र में अलग अलग खतरों की संभावना बनी रहती है, इसलिए इस क्षेत्र के लिए वैकल्पिक ऊर्जा स्रोतों की यहाँ पर विचार करने की आवश्यकता होनी चाहिए। तो ये पांच सिफारिशें यहाँ पर आपको पैनल के द्वारा यहाँ पर की गई हैं, तो इनको यहाँ पे ध्यान रखना है। हिमस्खली हिमस अगर आपको मेंस देखिए ये तो प्री ओरिएंटेड भी क्वेश्चन है कि कौन सा पैनल गठित किया गया था, किस क्षेत्र के लिए किया गया था, लेकिन ये भी एज अ क्वेश्चन बनाया जा सकता है कि मेंस ओरिएंटेड कि हिमनदों को पिघल हिमनदों के खिसकने के कारण या हिमस्खलन के कारण आने वाली बाढ़ इत्यादि प्राकृतिक आपदाओं के दृष्टिकोण से आ, आ, इनकी आ, इस पैनल की यहाँ पे जो सिफारिशें हैं क्या रही हैं उनके बारे में यहाँ पर बताएं। तो इस तरह की चीज़ों को आप यहाँ पर कोट आउट कर सकते हैं। चलिए अगला यहाँ पे है संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा ने वर्ष 2025 के लिए कार्य योजना यहाँ पे आरंभ की है। तो क्या क्या रही है ये कार्य योजना, इसके बारे में चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे कहा गया है कि संयुक्त राष्ट्र ने संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा ने यह कार्य योजना वैश्विक ऊर्जा संकट और बिगड़ते जलवायु आपात को देखते हुए यहाँ पे शुरू की है। ठीक है, क्योंकि अभी भारत में भी देखिए ऊर्जा संकट आपको दिखाई दे रहा होगा काफी लगातार यहाँ पर जब से गर्मी का जितना स्तर बढ़ा है उसके कारण आपको बिजली संकट, ऊर्जा संकट सबसे ज्यादा डेवलप हुआ है। तो यहाँ पर देखिए यह योजना स्वच्छ, सभी के लिए सस्ती ऊर्जा, शुद्ध शून्य उत्सर्जन की दिशा में आगे बढ़ने के लिए आवश्यक व्यापक कार्यवाही और समर्थन हेतु यहाँ पर प्रेरित करने हेतु एक बड़े कदम के तौर पर इसे उठाया गया है। यह देखा जाए तो एक एनर्जी कॉम्पैक्ट नेटवर्क की तरह इसे लॉन्च किया गया है और इनमें सरकार और व्यवसायों, ठीक है, सरकार और व्यवसायों के साथ में स्वच्छ ऊर्जा लक्ष्यों के लिए समर्थन की मांग करने वाली सरकारों का यहाँ पे मिलान करा जाएगा। अर्थात मांग और आपूर्ति यहाँ पर जिस देश में ज़्यादा, जिस देश में कम है, उनके व्यवसायों को जिस तरह से आपूर्ति यहाँ पर कर रही है, उसका उत्पादन कौन से कर रहा है, उन चीज़ों को यहाँ पर एक दूसरे के साथ जोड़ना है। साथ ही पहले की तरह इसमें 600 बिलियन डॉलर से अधिक का यहाँ पर आपको वादा किया गया है इसकी वित्तीय सहायता इत्यादि के लिए। कार्य योजना के कार्य क्षेत्र अगर हम देखें तो सात कार्य क्षेत्रों की यहाँ पर बात की गई है। ठीक है, कितने? सात कार्य क्षेत्रों की इसमें बात की गई है। आ, साथ ही साथ यहाँ पर देखें तो कौन कौन सी ये सात कार्य क्षेत्र हैं उनको एक एक करके देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहला है सामूहिक संयुक्त राष्ट्र। इसके अंतर्गत देखा जाए तो ऊर्जा कार्रवाई को आगे बढ़ाने, संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा सामूहिक समर्थन, संयुक्त कार्यक्रम, प्रासंगिक एनर्जी कॉम्पैक्ट को बढ़ावा देना, सामूहिक कार्यवाहियों को यहाँ पर महत्वपूर्ण रूप से आगे बढ़ाने के संयुक्त राष्ट्र प्रणाली को लेकर यहाँ पे काम करना है। दूसरा, एनर्जी कॉम्पैक्ट के विस्तार को लेकर भी इसमें काम करना है, जिसमें सभी प्रकार के हितधारकों को देखिए इसमें शामिल करना है, चाहे वो वित्त, निवेश और प्रेरित यहाँ पर हो, उनको यहाँ पर इसमें शामिल करना है। सतत विकास लक्ष्य जो कि यहाँ पे संख्या सात है कि कार्यवाही के लिए वैश्विक अभियान का नेतृत्व करना है। साथ ही उदाहरण प्रस्तुत करना। उदाहरण कैसे प्रस्तुत करना है कि संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा संगठन के परिचालन में हरित पहलों को बढ़ावा देना है, अर्थात कि ऐसी परियोजनाएं, ऐसी टेक्नोलॉजी जो यहाँ पे ग्रीन टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करती हैं, पर्यावरण हितैषी हैं, ऐसी यहाँ पे योजनाओं पहलों को यहाँ पे स्टॉप प्रारंभ किया जाएगा। प्रतिवर्ष एक वैश्विक एसडीजी सेवन कार्यवाही मंच का आयोजन करना, इसे न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा की उच्च स्तरीय सप्ताह बैठक के दौरान आयोजित किया जाना चाहिए। इसमें प्रासंगिक मुद्दों की रचनात्मक समीक्षा और चर्चा करने के लिए यहाँ पर आपको देखा जाए तो इसे आगे बढ़ाना चाहिए और इस पर चर्चा करनी चाहिए। सूचना आधारित एक वैश्विक एजेंडे को भी इसमें कहा गया है कि इसमें तय करना और चिंतनशील नेतृत्व की भूमिका को यहाँ पर आगे बढ़ाना, कार्यक्रम की निगरानी और उसके परिणाम को भी साझा करना। ये सात यहाँ पे कार्य योजना के सात लक्ष्य यहाँ पर निर्धारित किए गए हैं संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा के तहत। इसके अलावा वर्ष 2025 में देखिए तो यहाँ पर आपको आ, कुछ लक्ष्यों के यहाँ पे लक्ष्य यहाँ पे निर्धारित किए गए हैं, कौन-कौन से हैं, तो इसमें देखिए विश्व के करीब 500 मिलियन से अधिक लोगों की पहुंच को यहाँ पर इसमें सुनिश्चित करना स्वच्छ ऊर्जा की, स्वच्छ खाना पकाने वाले साधनों को एक अरब से अधिक लोगों की पहुंच को सुनिश्चित हो गई है। विद्युत तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए वार्षिक निवेश 35 अरब डॉलर तक यहाँ पे स्वच्छ खाना बनाने वाले साधनों तक पहुंच वार्षिक निवेश यहाँ पे 25 अरब डॉलर तक हो गई। इसके अलावा वैश्विक स्तर पे आधुनिक नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता में 100% की यहाँ पर वृद्धि है। वैश्विक स्तर पर देखें तो नवीकरणीय ऊर्जा एवं ऊर्जा दक्षता में वार्षिक निवेश को दोगुना करना है। वर्ष 2021 के बाद कोयला आधारित किसी भी यहाँ पर प्रकार की नई योजना का निर्माण नहीं करना है। जीवाश्म ईंधन उपयोग सब्सिडियों को नवीनीकरण ऊर्जा एवं ऊर्जा दक्षता की ओर पुनर्देशित करना है और नवीकरणीय ऊर्जा एवं ऊर्जा दक्षता में करीब यहाँ पर 30 मिलियन रोजगारों का सृजन भी यहाँ पर आपको करना है। साथ ही इसमें देखिए तो संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा वास्तव में ऊर्जा के क्षेत्र के अंतर सहयोगी एक संयुक्त राष्ट्र का एक तंत्र है, संगठन के बारे में बता रहा है और इसके उद्देश्य एस डी जी सेवन लक्ष्य प्राप्त करने के लिए संयुक्त राष्ट्र की अंतर विषयक प्रतिक्रिया में सुसंगत को बढ़ावा देता है। यह प्रोत्साहन सतत विकास हेतु एजेंडा 2030 और जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते को यहाँ पर समर्थन भी करता है। एस डी जी सेवन के उद्देश्य सभी के लिए यहाँ पर वहनीय, विश्वसनीय, सतत, आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच को भी सुनिश्चित करना है।
तो यहाँ पर देखिए, ये आपको कुछ हमने यहाँ पर वर्ष 2025 के तहत जो भी यहाँ पे घटनाक्रम थे वो इसमें हमने देख लिए। चलिए अब देख बात करते हैं यहाँ पर कुछ अन्य घटनाक्रमों की। अगला इसमें है लेसर फ्लोरिकन। लेसर फ्लो, फ्लो, फ्लोरिकन की अगर हम बात करें तो इसमें देखिए हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने राजस्थान और गुजरात के विद्युत उत्पादकों को लुप्तप्राय ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और लेसर फ्लोरिकन की रक्षा के लिए बर्ड डाइवर्टर स्थापित करने का यहाँ पर निर्देश दिया है। तो अपने तरीके के ये बेहतरीन यहाँ पर आपको एक कह सकते हैं निर्णय है। और यहाँ पर देखा जाए तो लेसर फ्लोरिकन सिफी सिफ्यूटाइट्स इंडिकस को खारमोर के नाम से भी जाना जाता है और बस्टर्ड गुड़ का एक छोटा और पहला बस्टर्ड भी है। तो यहाँ पर ये आप इसकी इमेज भी यहाँ पर देख सकते हैं। यह भारत का स्थानिक पक्षी है और मुख्य रूप से राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में घास के मैदानों, झाड़ीदार खेतों, चुनिंदा कृषि क्षेत्रों में पाए जाते हैं। आईयूसीएन की स्थिति में इन्हें क्रिटिकली इंडेंजर्ड सूची में रखा गया है और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में अनुसूची एक के तहत इन्हें संरक्षित किया गया है। इसी के तहत यहाँ पे डब्ल्यूएमओ के बारे में यहाँ पे थोड़ी जानकारी है। डब्ल्यूएमओ डब्ल्यूएमओ ने जलवायु पर एक नई अपडेट यहाँ पे जारी की है और इसके अनुसार अगले पांच वर्षों अर्थात 2022 से 26 में कम से कम एक वर्ष के वार्षिक औसत वार्षिक औसत वैश्विक तापमान की पूर्व औद्योगिक स्तर से डेढ़ डिग्री सेल्सियस बढ़ने की संभावना का अनुमान जो है, संभावना जो है वो 50-50% है। और यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है डब्ल्यूएमओ, या पृथ्वी के वायुमंडल की स्थिति और व्यवहार, भूमि, महा, महासागरों के साथ परस्पर क्रिया आदि अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और समन्वय के प्रति यहाँ पे समर्पित है। यह एक सौ तिरानवे सदस्य देशों के साथ संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष यहाँ पर एजेंसी के रूप में कार्यरत भी है। अगला यहाँ पे है राजस्थान में 10 गीगावाट क्षमता के साथ सौर हब के रूप में यहाँ पर उभरा है। राजस्थान ऐसा देश का प्रथम राज्य है जिसने 10 गीगा 10 गीगावाट की संचयी व्यापक पैमाने की सौर ऊर्जा की क्षमता को स्थापित कर लिया है। राज्य में विद्युत की कुल संस्थापित क्षमता हो गई है बत्तीस दशमलव पांच गीगावाट और इसमें नवीनीकरणीय जो ऊर्जा का स्रोत है वो का योगदान कितना है 55%। इसमें तापीय ऊर्जा 43 और परमाणु ऊर्जा का 2% भी योगदान है। राजस्थान की अनुकूल परिस्थितियों के लिहाज से देखें तो राज्य को देश में उच्चतम सौर विकिरण की प्राप्ति होती है और भूमि की पर्याप्त उपलब्धता और बिजली कटौती से जुड़े मुद्दे भी यहाँ पर आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे। तो राजस्थान की स्थिति को लेकर यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। राजस्थान भारत का पहला राज्य है जो 10 गीगावाट क्षमता के साथ यहाँ पे सौर हब के रूप में उभरा है।
इसके बाद है ग्रीन हरित, ग्रीन स्टील या हरित इस्पात के बारे में एक न्यूज़ है, जिसमें शिमला में इस्पात मंत्रालय की संसदीय समिति संसदीय सलाहकार समिति की परिवर्तन का दौर ग्रीन स्टील की ओर विषय पर बैठक आयोजित की गई। ठीक है, इस बैठक में क्या-क्या यहाँ पे प्रमुख विशेष बातें रही हैं, जैसा कि देखा जाए तो ग्रीन जो स्टील होता है वो सबसे कम यहाँ पे कार्बन उत्सर्जन, कार्बन या फुटप्रिंट यहाँ पर सृजित करने वाला इस्पात होता है। और इसमें अगर हम देखें इस्पात बनाने की जो प्रक्रिया है, इसमें शुद्ध लौह धातु की प्राप्ति हेतु लौह अयस्क से ऑक्सीजन को पृथक किया जाता है। उसके बाद इसमें आपको इस्पात निर्माण में कोयले और प्राकृतिक गैस का इसमें उपयोग किया जाता है और इससे यहाँ पर CO2 आपको उत्सर्जित होती है। उसके बाद ग्रीन स्टील उत्पादन की प्रक्रिया में जीवाश्म ईंधन को नवीनीकरणीय ऊर्जा से प्राप्त हाइड्रोजन के द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है और इस हाइड्रोजन को break through iron making technology के उपयोग करके यहाँ पे उत्पादित किया जाता है और इसे स्वच्छ ज्वलनशील गैस बनाने के लिए नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों के प्राप्त विद्युत का यहाँ पर हम उपयोग करते हैं। तो ध्यान रखिएगा ग्रीन स्टील या हरित इस्पात का प्रयोग क्या है, किस टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं इसको उत्पादन के लिए, तो hydrogen break through iron making technology का हम प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर जैसे कहते हैं ग्रीन स्टील उत्पादन में जीवाश्म ईंधन को हम नवीनीकरणीय ऊर्जा से प्राप्त हाइड्रोजन के द्वारा प्रतिस्थापित करते हैं। ये दो चीज में ध्यान रखनी है और सबसे कम कार्बन फुटप्रिंट रखता है, इस तथ्य को भी यहाँ पे ध्यान रखना है। रिपोर्ट जो है वो कौन सी है, तो संसदीय सलाहकार समिति की परिवर्तन का दौर ग्रीन स्टील की ओर विषय पर। अगला इसमें है global gas flaring tracker, tracker यहाँ पर रिपोर्ट आई है। तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या-क्या है। इस रिपोर्ट में विश्व बैंक की ग्लोबल फ्लेयरिंग पार्टनरशिप संस्था यहाँ पे तैयार की गई है और इसे जीजीएफआर सरकारों, तेल कंपनियों, बहुपक्षीय संगठनों से निर्मित एक बहुदाता ट्रस्ट फंड है। क्या है? एक बहुदाता ट्रस्ट फंड है और भारत इसका फिलहाल हिस्सा नहीं है, ये ध्यान रखना है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि वर्ष 2021 में ग्लास फ्लेयरिंग से करीब 400 million ton carbon dioxide gas का उत्सर्जन हुआ है। ग्लास फ्लेयरिंग होता क्या है? तो ग्लास फ्लेयरिंग से आशय है तेल के निष्कर्षण के दौरान प्राकृतिक गैस के दहन को हम कहते हैं ग्लास फ्लेयरिंग। देखा जाए तो यह मीथेन का एक प्रत्यक्ष स्रोत है। मीथेन में कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में अधिक गर्मी की क्षमता होती है और वर्ष 2015 में विश्व बैंक ने वर्ष 2030 तक जीरो रूटीन फ्लेयरिंग पहल शुरू की थी और इस पहल के तहत विभिन्न देशों कंपनियों को 2030 तक फ्लेयरिंग को समाप्त करने के लिए एक प्रतिबद्धता भी यहाँ पर व्यक्त की गई है। देखिए, हो कार्बन डाइऑक्साइड या फिर मीथेन या कोई भी यहाँ पर ऐसी गैस जो कि यहाँ पे पर्यावरण के लिए नुकसानदेह है, ऐसे किसी भी चीज़ को यहाँ पर रोकना सबसे ज़रूरी पहलू है। और देखा जाए तो ग्लास फ्लेयरिंग अपने आप में 400 मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करती है, जो कि यहाँ पर अच्छी खासी बहुत बड़ी मात्रा है। तो ऐसी स्थिति में इसे रोकना ही अपने आप में यहाँ पर काफ़ी यहाँ पे पर्यावरण के हितैषी के रूप में अगर हम इसे देख सकते हैं।
इसके बाद देखिए तो यहाँ पे ब्राजील के यहाँ पर एक ब्राजील से रिलेटेड एक रिपोर्ट आई है पेंटानल आर्द्रभूमि को लेकर, जिसमें ब्राजील के वैज्ञानिकों ने चेताया है कि ताजे जल की जो आर्द्रभूमि पेंटानल के नष्ट होने का खतरा है। और पेंटानल जो होते हैं वो होते हैं आपके आर्द्रभूमि दक्षिण अमेरिका में अवस्थित हैं। ये विश्व की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्रभूमियों में से एक है। तो पेंटानल आर्द्रभूमि होती हैं और दक्षिण अमेरिका में पाई जाती हैं, जिसमें पराग्वे, ब्राजील और बोलिविया में करीब एक लाख उन्यासी हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैली हुई हैं। तीन देश कौन कौन से हैं? ब्राजील, पराग्वे और बोलिविया दक्षिण अमेरिका के, जहां पर ये पेंटानल आर्द्रभूमि पाई जाती हैं। और एरिया जो है one lakh seventy nine thousand यहाँ पर आपको वर्ग किलोमीटर है। इसमें दक्षिण अमेरिका की वनस्पतियों जीवों का उच्चतम संकेंद्रण है और वर्ष 2000 में इसे यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में भी शामिल किया गया था। एक और तथ्य जो यहाँ पे ध्यान रखना है कि पेंटानल आर्द्रभूमि को विश्व विरासत सूची में भी शामिल किया, किया जा चुका है, वो भी सन 2000 में। खतरा क्या है? जलवायु परिवर्तन, अमेजन वर्षावनों की कटाई, गंभीर सूखा और भीषण आग के कारण पेंटानल आर्द्रभूमि यहाँ पे प्रभावित हो रही है। एक और टॉपिक जाते जाते देख लेते हैं, नवोन्मेषी विकास के माध्यम से कृषि को सहनीय बनाने के लिए थल विभाजक क्षेत्र यानी कि रिवार्ड परियोजना। क्या है रिवार्ड परियोजना? देखिए, रिवार्ड परियोजना 115 मिलियन डॉलर की परियोजना है। इस परियोजना पर भारत सरकार, भू संसाधन विभाग, कर्नाटक, उड़ीसा की राज्य सरकार और विश्व बैंक ने यहाँ पर हस्ताक्षर किए हैं। तो विश्व बैंक, भारत सरकार, कर्नाटक और उड़ीसा यहाँ पे चार साझेदार हैं। इस योजना को फरवरी 2022 में शुरू किया गया और यहाँ पर देखा जाए तो तीन यहाँ पे पक्ष आपको शामिल किए गए हैं। पहला है चयनित जल, जिसमें विभाजन क्षेत्र में संसाधनों के कुशल विकास को बढ़ावा देना, राज्य राष्ट्रीय स्तर पर मानव पूंजी निवेश को बढ़ावा देना, वैज्ञानिक और तकनीकी भागीदारों के नेटवर्क को विकसित करना। इस परियोजना को छह वर्ष के लिए प्रस्तावित किया गया है और तीन चार राज्यों में से लागू किया जाएगा। लाभ क्या क्या है? तो यहाँ पे देखिए, जल संभर, जल विभाजन क्षेत्र यानी कि वाटरशेड प्रबंधन के तौर तरीकों को अपनाना, जलवायु परिवर्तन के प्रति किसानों को सहनीय बनाने में मदद करना और अधिक उत्पादन और बेहतर आय को यहाँ पे बढ़ावा देना जैसे विषयों को इसमें हमने शामिल किया है। तो पर्यावरण पारिस्थितिकी के अंतर्गत आज के हमने इस टॉपिक में जो भी यहाँ पे घटनाक्रमों को पढ़ा है, इन्हीं को हम यहाँ पर पढ़ते रहेंगे, कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट वीक में पर्यावरण पारिस्थितिकी के अगले टॉपिक को लेकर मिलेंगे, लेकिन हम इस वीक यहाँ पर पांच वीडियो मिलेंगी, यूपी का, Environment का, साइंस एंड टेक का, इंडियन इकोनॉमी का और इंडियन पॉलिटी का। और ये वीकली Current Affairs मई से लेकर स्टार्ट कर रहे हैं और ये आगे यहाँ पे कंटिन्यू रहेगा। तो आप सभी मेरे साथ जुड़े रहिए, रेगुलर रूप से मेरे साथ पढ़िए और यहाँ पर नए नए घटनाक्रमों को यूपी पीसीएस एग्जाम के बेस्ड यहाँ पर या फिर यूपी स्पेशल आपको स्टेट स्पेशल यहाँ पर सभी घटनाक्रमों परीक्षाओं के लिए उपयोगी यहाँ पर आपको इस वीडियो को रेगुलर रूप से फॉलो करें। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much. Next video में साइंस एंड टेक के संबंधित यहाँ पे घटनाक्रमों को लेकर मिलेंगे। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much, good luck. इसका रिवीजन जरूर कर लीजिएगा और पीडीएफ इत्यादि के लिए यहाँ पर Azad UPPSC सीएससी का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, वहां पर इस वीडियो के यहाँ पर पीडीएफ भी आपको अपलोड कर दी जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much and good luck.